नमस्कार, very warm welcome to all of you on this educative platform. This is your friend and mentor Anshul Garg. आइए मेरे प्यारे दोस्तों, आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं। पिछले दो क्लासेस में हमने वर्ड के बारे में भी देख लिया था और एक्सेल के बारे में देख लिया था, और वो लास्ट में मैंने बताया था आपको रोज एंड कॉलम्स के बारे में। चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। आज जो हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ तक हमने कर लिया था ना, यहाँ तक हमने कर लिया था। एक मिनट दोबारा स्टार्ट करते हैं, एक मिनट ना। चलिए जी, प्रेजेंटेशन की बात करते हैं। ये पूछ रहा है हमसे कि पावर पॉइंट क्या है, एमएस पावर पॉइंट क्या है, एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है। एक क्या है, प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, यानी आप इसमें क्या कर सकते हैं, बहुत सारी प्रेजेंटेशंस दे सकते हैं। आपने देखा होगा जैसे टीचर्स भी पढ़ाते हैं पीपीटीज पे, है ना, पीपीटी मतलब प्रेजेंटेशन होती है वो, क्लियर है। पावर पॉइंट का फाइल एक्सटेंशन क्या है, डॉट पीपीटी, यानी डॉक्यूमेंट के आखिरी में आता है डॉट पीपीटी। किस प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण का मतलब होता है प्रेजेंटेशन, प्रस्तुतिकरण का मतलब क्या होता है, प्रेजेंटेशन। किसी प्रस्तुतिकरण की स्लाइडों को प्रिंट करने को क्या कहते हैं, हैंड आउट। हैंड आउट का मतलब क्या है, किसी स्लाइड्स थी और स्लाइड्स को आपने प्रिंट कर दिया, प्रिंट आउट ले लिया उसका मतलब हैंड आउट ले लिया, हार्ड कॉपी ले लिया आपने। नई स्लाइड को इंसर्ट करने की कमांड क्या है, शिफ्ट एफ इलेवन, यानी स्लाइड्स तो बहुत सारी होती हैं, स्लाइड वन स्लाइड टू होती है ना, टीचर्स पढ़ाते हैं। तो अगर आपको एक स्लाइड और ऐड करनी है, एक नई स्लाइड और डालनी है, तो शॉर्टकट क्या होगा, shift F eleven, shift F eleven. चलो आगे बढ़ते हैं। माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट विंडो का पहला वर्जन कब आया, 1990। जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है ना, अलग अलग आती हैं आजकल, विंडो 10 आती है, एक्सपी थी, ऐसे बहुत सारी सारी हैं, विंडो 7 है। तो उसका पहला वर्जन कब आया, 1990 में आया। विंडो एक्सपी का निर्माण कब हुआ, जो विंडो एक्सपी है ना, वो उसका निर्माण कब हुआ, 25 अक्टूबर 2001, 25 अक्टूबर 2001। चलो, डिलीट की गई फाइलें और फोल्डर को संग्रहित करता है रिसाइकल बिन, ये तो मैं बता चुका हूं, कुछ भी डिलीट करोगे तो कहां जाएगा, रिसाइकल बिन में जाएगा। पूर्व निर्धारित है जिसका प्रयोग विशेष फाइलों के निर्माण जैसे रिज्यूम, लेटर में किया जाता है। पता है क्या होता है, टेम्पलेट्स होते हैं। टेम्पलेट क्या होता है, पहले से डिजाइन बने होते हैं। जैसे आपको शादी का कार्ड बनवाने जाते हो तो उसके बाद डिजाइन तो पहले से बने होते हैं, वो बस नाम चेंज कर देगा, डेट चेंज कर देगा। ऐसा विजिटिंग कार्ड बनाते हो आप, लेटर बनवाते हो ना, टेम्पलेट्स मतलब डिजाइन पहले से बने होते हैं, बस नाम चेंज करो और अपना काम हो गया। चलो, विंडो एक्सप्लोरर क्या है, एक फाइल मैनेजर है। विंडो एक्सप्लोरर क्या है, एक फाइल मैनेजर है, आपकी फाइल्स को मैनेज करेगा। आपका जैसे माई कंप्यूटर में होता है ना, फाइल मैनेजर भी होता है, वैसे ही। चलो, यूजर और हार्डवेयर के बीच इंटरफेस प्रदान कौन करता है, बता चुका हूं, ऑपरेटिंग सिस्टम। लाइनक्स क्या है, एक ओपन सोर्स है, बता चुका हूं। यूनिक्स क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, बता चुका हूं। पोस्ट का पूर्ण रूप क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, यानी जब आप कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो ये पोस्ट एक फंक्शन होता है जो चलता है और सेल्फ का यानी खुद का चेक करेगा कि सब कुछ ठीक ठाक है क्या, फिर आगे बढ़ूंगा। पावर ऑन, जैसे ही बिजली ऑन हुई वो खुद का टेस्ट करेगा और ये पता लगाएगा कि सब कुछ ठीक है या नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं, यही तो है, यही है। कंप्यूटर किस टेस्ट के दौरान त्रुटियां मतलब कमी का पता लगाएगा, ठीक है, पोस्ट के हिसाब से लगाएगा। किससे पता लगाएगा, पोस्ट के अनुसार लगाएगा। क्लियर है। यह प्रक्रिया ऑपरेटिंग सिस्टम को कंप्यूटर की सेकेंडरी या ऑक्सिलरी मेमोरी से मेन मेमोरी में लोड करती है और सारे कंपोनेंट कंप्यूटर से जुड़कर कार्य करते हैं। बूटिंग, बूटिंग, बूटिंग क्या होता है, आपका जितना भी सामान है ना, चाहे विंडो मान लो, ऑपरेटिंग सिस्टम मान लो, कोई भी चीज़ है वो हार्ड डिस्क में पड़ी होती है, सेकेंडरी मेमोरी में पड़ी होती है, और वो चलेगा कब, जब उसको वहां से उठा के मेन मेमोरी यानी रैम में डाला जाएगा। और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, बूटिंग बोलते हैं। किसी भी चीज़ को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड करना बूटिंग। किस सॉफ्टवेयर सिस्टम का कार्य यूजर को तीव्र रिस्पॉन्स टाइम उपलब्ध कराना होता है, फटाफट, यानी आपने जैसे क्लिक किया ना आपको फटाफट उसका आउटपुट मिले। Real time operating system, real time operating system मतलब झट से जो आपने इनपुट दिया आपको फटाफट उसका आउटपुट मिले। ये आपका ना जैसे रॉकेट लॉन्च वगैरह होते हैं ना, तो वहाँ पे एक एक सेकंड कीमती होता है। आपने जैसे क्लिक किया ना पटैक, उसका ऑप्शन, उसका रिजल्ट आना चाहिए। तो ये काम कहाँ होता है, ये होता है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम में। याद रखना, जहाँ पे आपको ये बोले ना फटाफट मेरे को कोई आउटपुट चाहिए तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। चलो <clears throat> पहले से चल रहे, पहले से चल रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने की प्रक्रिया वार्म बूटिंग और कोल्ड बूटिंग। देखो जी अभी समझा देता हूं क्या होता है। आपका कंप्यूटर चल रहा था तो चल रहा था तो कंप्यूटर गर्म मिलेगा, आपने उसको बंद करके दोबारा स्टार्ट कर दिया यानी रीस्टार्ट कर दिया, जैसे फोन को भी तो करते हैं ना रीबूट, तो वो कौन सा बूटिंग कहलाएगा, वार्म बूटिंग, क्योंकि कंप्यूटर पहले से गर्म था। याद करवा रहा हूँ ये तरीका है याद करने का, पहले से गर्म था ही, चल बंद किया स्टार्ट कर लिया, वार्म बूटिंग हो गया। अब कंप्यूटर आपका शुरू से बंद ही पड़ा है, पहले स्टार्ट नहीं था वो बंद ही पड़ा है, अब आप उसको शुरू कर रहे हो तो वो क्या कहलाएगा, कोल्ड बूटिंग। याद कैसे करोगे, कंप्यूटर पहले ठंडा पड़ा था, तो यही तो पूछ रहे हैं कि पहले से चल रहा था तो वार्म बूटिंग हो गया, बंद पड़ा था कोल्ड बूटिंग हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, होगा ना याद आपको। G U I graphical user interface का डेवलपर कौन था और किस कंपनी ने बनाया, एल एन के डेवलपर था और इस जेरोक्स नाम की कंपनी ने 1979 में बनाया। ठीक है, एल एन के इसका डेवलपर था, जेरोक्स नाम की कंपनी ने बनाया और 1979 में बनाया G U I graphical user interface, जो आजकल हम यूज करते हैं। सारा कंप्यूटर ग्राफिक्स के फॉर्म में तो है, ग्राफिकल है ना, आइकन्स दिखते हैं आपको। चलो, विशेष कार्यों के लिए सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए जाते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बता चुका हूँ।
बता चुका हूँ ये बात। एम एस ऑफिस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है बता चुका हूँ, क्योंकि हम यूज़ करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अच्छा, बैंक्स और रेलवे में जो सॉफ्टवेयर होता है टिकट बुक करने वाला, वो हम यूज़ करते हैं भाई, तो वो कौन सा हो गया? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया। कंप्यूटर की असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा में बदलने का काम कौन करता है? असेंबलर बदलता है, ये भी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। चलो जी, हाई लेवल को लो लेवल में कौन कन्वर्ट करेगा, ये भी बता चुका हूँ, कंपाइलर और इंटरप्रेटर करेगा। अच्छा, कौन सी सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम एप्लीकेशन फाइलों और डाटा सहित सिस्टम डिस्क की मिरर इमेज, मिरर इमेज मतलब कॉपी बना देगा, बैकअप सॉफ्टवेयर। मैंने बताया था ना, बैकअप लेते हैं आप, चैट का भी बैकअप लेते हैं, फाइल्स का भी बैकअप लेते हैं, यानी मिरर इमेज का मतलब जो फाइल्स है उसके कॉपी बना के कहीं और रख देगा, क्लियर है, तो वो बैकअप सॉफ्टवेयर होता है। ये वाली चीज़ में मैं बता चुका हूँ भाई, बैच प्रोसेसिंग वाली। फर्म के सभी ट्रांजेक्शन एक बार, सीधी सी बात है, अगर सारा काम एक बारी में होता है ना तो उसको बैच प्रोसेसिंग बोलते हैं। याद कैसे करोगे आप? जैसे मान लो मैं टीचर हूं, अब मैं एक बार एक बच्चे को पढ़ाऊं, फिर दूसरे बच्चे को पढ़ाऊं, फिर तीसरे बच्चे को पढ़ाऊं, तो एक एक करके पढ़ाना पड़ रहा है। अब मैं एक पूरा बैच ही बना लेता हूं मेरा, कि मैंने इंग्लिश स्पेशल का, कंप्यूटर स्पेशल का एक बैच लॉन्च कर दिया, बैच में तो बहुत सारे बच्चे आ गए, यानी मैं एक बारी में बहुत सारे बच्चों को पढ़ा पाता हूं, वो क्या हो गया? Batch processing. क्लियर? चलो, क्या है इंस्टेंट मैसेजिंग, ये भी कर चुके हैं फ्रीवेयर, ये कुछ क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, हम सब कर चुके हैं ये वाले। यह एक ट्रांसलेटर है जो प्रत्येक निर्देश को एक एक करके, एक एक करके तो इंटरप्रेटर करता है और पूरे प्रोग्राम को कंपाइलर करता है, पढ़ चुके हैं। आओ जी, ये फाइल कंप्रेशन भी पढ़ चुके हैं, ये फ्रीवेयर भी पढ़ चुके हैं, हाँ कुछ ये रिपीट हो रखे थे कुछ, ठीक है। प्रथम नेटवर्क जिससे इंटरनेट की नींव पड़ी, सब दुनिया का सबसे पहला network ARPANET, advance research project agency network. क्या? Advance research project agency network. Internet की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेशनल नेटवर्क या फिर इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। इंटरनेट का पूर्ण रूप क्या होता है? इंटरनेशनल नेटवर्क या फिर इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। चलो, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? इंटरनेट को। बस ये सीधा नाम याद रखना, एक स्टैटिक क्वेश्चन बनता है, वैसे और कुछ नहीं है ये। सूचना राजपथ किसे कहते हैं? इंटरनेट को कहते हैं। भारत में इंटरनेट की सुविधा कब प्राप्त हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे, पांच पांच, आजाद जिस दिन हुए थे ना, डेट याद रखना, ईयर सेम नहीं है आजाद वाली। 15 अगस्त को सबसे पहले भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुई और किसने करी? वीएसएनएल, बीएसएनएल नहीं है, वीएसएनएल है, विदेश संचार निगम लिमिटेड। किसके द्वारा हुई? विदेश संचार निगम लिमिटेड। ठीक है, चलो, यह नेटवर्क का भी नेटवर्क है, यानी देखो ये इंडिया में एक नेटवर्क था, दूसरा नेटवर्क, तीसरा नेटवर्क अमेरिका में है, ऑस्ट्रेलिया में है, हमने उन सबको भी जोड़ दिया, यानी बहुत सारे नेटवर्क का, का भी एक बड़ा नेटवर्क बना दिया, वो क्या कहलाता है? इंटरनेट कहलाता है। नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स क्या कहलाएगा? इंटरनेट। ठीक है, चलो।
ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? ईमेल किसने बनाई? री टॉमलिसन ने बनाई 1971 में। ये स्टैटिक क्वेश्चन है, इसमें समझने वाला कुछ नहीं है। डब्ल्यू, ये इंपॉर्टेंट है जी, ये इंपॉर्टेंट है। हालांकि मैं सारे आविष्कारक है ना आपको, जितने भी इन्वेंटर है, इसके बाद में एक वीडियो निकालूंगा जिसमें सारे इन्वेंटर है जो इंपॉर्टेंट है कंप्यूटर के, वो सब मैं करवा दूंगा आपको, ठीक है। टेंशन लेने वाली कोई बात है ही नहीं। डब्ल्यू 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 के आविष्कारक का क्या नाम है? Tim Berners Lee 1969, Tim Berners Lee 1969। बच्चे देखो, मेरा ना एक ही मोटिव है यूट्यूब पे पढ़ाने का। हर किसी बच्चे के ना ये पॉसिबल नहीं होता कि वो पेड कोर्सेज परचेज करे, ठीक है। तो मेरा ये मानना है कि शिक्षा जो है ना पैसे की मोहताज नहीं होनी चाहिए, और ना ही मैं कुछ ऐसा करता हूँ कि आपको जो अच्छा लगे वो पढ़ाऊँ। मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है। मेरा मतलब है कि जो पेपर में है वो पढ़ाऊंगा, चाहे आपको अच्छा लगे या ना लगे। मैं यहाँ पे कोई भी आसान आसान चीज़ें पढ़ाऊँ, आपको समझ में आ रही है, ट्रिक्स भी बता दूंगा, लेकिन पेपर में नहीं आती ना तो, तो कोई फ़ायदा नहीं है। जितना भी कंटेंट यूट्यूब पे डाल रहा हूँ, एक सिंगल कंटेंट ऐसा नहीं है जो मैं कहूँ सौ परसेंट में से निन्यानवे भी है, भाई सौ का सौ है। मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैं यूट्यूब पे फ्री में पढ़ा रहा हूँ तो आधा पढ़ा देता हूँ, आधा ना बाद में पढ़ाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसका मतलब तो अधूरा ज्ञान देना है, फिर वो टीचर ही नहीं है यार जो अगर ऐसा काम कर रहा है तो। आपने देखा भी होगा कि फुल कोर्स परचेज करने के लिए निम्नलिखित नंबर पर संपर्क करें, ऐसा कोई सीन नहीं है भाई। मेरा जितना पढ़ा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट पढ़ा रहा हूँ। जो भी अपने बच्चा देख रहा है ना, मेरे ऊपर पूरा विश्वास करके वीडियो को देखना। जितनी भी मैं कंप्यूटर की जो भी इंग्लिश की वीडियोस निकालूंगा या निकाल रखी है ना, हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। आप कोई भी बुक और कोई भी नोट्स उठा के देख लो चाहे तो आप पूर्ण रूप से विश्वास कर सकते हैं और इसी प्रकार जुड़े रहें। यार मेरे को भी ना ऐसा मोटिवेशन मिलती है कि जितना बच्चा देख रहे हैं, सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं या व्यूज़ आ रहे हैं, तो इनसे मोटिवेशन मिल रही है कि हाँ बच्चा जुड़ रहा है। अगर बच्चा जुड़ रहा है तो डेफिनेटली हम और भी दिल से काम करेंगे यार, और भी मेहनत मेहनत करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आएंगे। और आप कमेंट करके ऑफकोर्स बताओ कि आपको सर हमको ना इस चैप्टर में दिक्कत आती है, इंग्लिश का कोई भी चैप्टर लेके आओ, वो क्या आपकी कोई चीज़ बताओ, इंग्लिश कंप्यूटर का कोई चीज़ बताओ, मैं डेफिनेटली उसकी वीडियो निकालूंगा यार, ठीक है। चलो, इंटरनेट BANKING का अर्थ क्या है? BANKING करते हैं ना, जैसे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं, उसका क्या मतलब होगा? इंटरनेट के जरिए BANKING. अच्छा, एक है ना ऐसे आ जाएगा कई बार, ई BANKING आ जाएगा या ई मेल आ जाएगा, ई कॉमर्स आ जाएगा, कॉमर्स मतलब व्यापार। तो ये पूछेगा कि ई का मतलब क्या है? ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। ये HSSC में क्वेश्चन आया हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक क्या है? इलेक्ट्रॉनिक, क्लियर है। अच्छा नेक्स्ट, डीटीबी पैकेज और डाटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर किस प्रकार के सॉफ्टवेयर है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है भाई। डाटाबेस हम यूज करते हैं अपने लिए, खुद के लिए बनाते हैं ना रिकॉर्ड की ये ये बच्चे हैं, इनका ये नंबर है, फादर नेम है, नंबर है, तो खुद के लिए बनाते हैं, ठीक है। आओ, Antivirus software, backup, recovery software मैंने बताया था ना, क्या था, इस कंप्यूटर की क्षमता को बढ़ा देते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है? World wide web. Internet page पर जो पेज होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? Web page. वेब का मतलब इंटरनेट, पेज का मतलब पेज हो गया, ठीक है, पृष्ठ हो गया। यानी इंटरनेट पे, वेब पे कोई पेज है तो वो क्या कहलाएगा? वेब पेज कहलाएगा। वेबसाइट का एड्रेस क्या होता है भाई? आपको अगर मान लो एड्रेस देखते हैं ना जिसपे H T T P dot Anshul Garg dot com कुछ भी है जिसके द्वारा आप इंटरनेट पे पहुंच पाएंगे, वो क्या है आपका? यू आर एल होता है, ठीक है। यू आर एल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या फुल फॉर्म होती है इसकी, लिख लो चाहे, ये इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्लियर है? किसी वेबसाइट का पहला पेज क्या कहलाता है? किसी वेबसाइट का, जैसे आप वेबसाइट खोलोगे, खोलते जो आपको पहला पेज दिखाई दे वो क्या कहलाएगा? होम पेज कहलाएगा। वेब पेज पर एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा पेज खुल जाता है, बता चुका हूं ना, हाइपरलिंक होता है। अर्पानेट की फुल फॉर्म बता चुका हूं, अभी थोड़ी देर पहले ही बताई थी मैंने। <clears throat> नेक्स्ट, किसी नेटवर्क का इंटरनेट धारक अन्य नेटवर्क से जुड़ता है तो क्या कहलाता है? गेटवे। याद कैसे करोगे? मान लो ऐसे याद करो, ये एक मेरा रूम है और रूम के यहाँ पे गेट है और बाल यहाँ, बाहर यहाँ पे मान लो लॉबी है, बाहर आंगन मान लो, लॉबी मान लो, ठीक है, ठीक है। तो ये गेट क्या कर रहा है? ये गेट कर क्या रहा है? इस कमरे को इस लॉबी से जोड़ रहा है, यानी ये अलग चीज थी, ये तो लॉबी है, आंगन है, ये कमरा है, तो ये अलग अलग चीज होगी। इन दो अलग अलग चीजों को जोड़ने का काम कौन करेगा? गेटवे करेगा, गेटवे, ठीक है। तो अगर ये पूछ ले आपको दो अलग अलग नेटवर्क, एक नेटवर्क को अन्य नेटवर्क से, अन्य नेटवर्क से जोड़ेगा, कौन जोड़ेगा? गेटवे जोड़ेगा। हो गया, समझ में आ गया? चलो, वेब पेज को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वेब ब्राउजर का। बिना वेब ब्राउजर का आप कुछ नहीं देख पाओगे। आप यूज करते हो ना, जैसे आ, पहले यूसी मिनी करते थे, गूगल क्रोम करते हो, वो सब क्या है, माइक्रोसॉफ्ट का एज है, तो ये वेब ब्राउजर्स हैं। किसी भी वेब पेज को आप वेब ब्राउजर की मदद से देख पाएंगे। एनएसएफ नेट, नेट का मतलब तो क्या होता है? इंटरनेट होता है, नेटवर्क, ठीक है। नेट का मतलब क्या होता है? नेटवर्क। एनएसएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? National science foundation. एनएसएफ की फुल फॉर्म क्या होगी बच्चे? National science foundation. एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या होगा? Hyper text transfer protocol. That's very important for us, right. चलो जी, एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या होगा? Hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. चलो, वेबसाइट का पता क्या कहलाता है? यूआरएल, एड्रेस बता दिया था मैंने, uniform resource locator. Web browser क्या है? वेब ब्राउजर क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। इंटरनेट सेवा कौन उपलब्ध कराती है? आईएसपी। ये जितने भी आपके जैसे जियो है।
एयरटेल है, वोडाफोन है, जो आपको इंटरनेट सेवा, इंटरनेट सेवा प्रदान कराती है ना, वोडाफोन है, ये सब आपकी क्या है, आईएसपी है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। किसी भी सूचना को इंटरनेट से प्राप्त करने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? Search engine. भाई आपने कुछ भी बोल दिया कि मेरे को तो ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने हैं, तो कोई तो ऐसा चीज होगा ना जो पूरे इंटरनेट पे सर्च करके लेके आएगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको लाके देगा, वो क्या होगा? Search engine. क्लियर? चलो, नियमों का समूह क्या कहलाता है? प्रोटोकॉल्स, रूल्स रेगुलेशंस होते हैं। अब आपको क्या लगता है इतना बड़ा इंटरनेट वैसे चल रहा है? नहीं, कुछ रूल्स हैं जो हमें फॉलो करने पड़ेंगे और उन रूल्स के समूह को, कलेक्शन को क्या बोलेंगे? प्रोटोकॉल। ठीक है, प्रोटोकॉल की सीधी छोटी सी डेफिनेशन आती है पेपर में, कलेक्शंस ऑफ रूल्स या set of rules and regulation is known as protocol. SMT का, एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये फुल फॉर्म तो आपको याद करनी पड़ेगी। एफटीपी का फ़ाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, पीओपी का पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। अच्छा, ले, अच्छा अगर ये पूछना आपसे कि ईमेल भेजने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज करते हैं, तो ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ईमेल भेजने के लिए कौन सा यूज करोगे? एसएमटीपी। लैन का फुल फॉर्म क्या होता है? Local area network, local area network. ठीक है, लैन से जुड़े कंप्यूटर तेज चलते हैं। अगर आपसे पूछ ले कि कौन से नेटवर्क में कंप्यूटर तेज चलते हैं, तो वो लैन से चलेंगे। लोकल एरिया नेटवर्क में केंद्रीय कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? ठीक है, सर्वर। सर आगे गया, अभी कर लेते हैं। ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क में जो केंद्रीय कंप्यूटर होता है, केंद्रीय मतलब बीच का, जैसे एक ये कंप्यूटर है और इसके द्वारा ना हमने इसके साथ साथ क्या किया, काफी कंप्यूटर्स को जोड़ दिया, तो ये जो मेन कंप्यूटर होता है ना, इसको क्या बोलेंगे हम? सर्वर बोलेंगे। इसको हम क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे हम सर्वर। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो आज की बात यहीं तक रखते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। आपने मुझे सुना, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। आप इसी प्रकार जुड़े रहें। अंत में बस यही कहना चाहूंगा, ईश्वर में आस्था है, मुश्किलों में रास्ता है। This is Anshul Garg signing off. जय हनुमान जी की।